Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग पढ़ेंगे विकास की अवस्थाएँ और गर्भावस्था के बारे में। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमारा है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है हमारा, कितनी आयु पर बच्चों में लिंग पहचान स्थापित होती है? कितनी आयु पर बच्चे लिंग पहचान करने लगते हैं, तो ये हमें बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा दो वर्ष। कितना? दो वर्ष की आयु में जो बच्चे होते हैं वो लिंग पहचान करने लगते हैं। अधिकांश बच्चे 18 से 24 महीने की उम्र में लिंग की पहचान और लेबल लगाने की क्षमता विकसित कर लेते हैं। कोहलबर्ग ने बताया कि दो वर्ष की आयु में बच्चों में लिंग पहचान स्थापित होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन इसी में दिया गया है। देखो अगला क्वेश्चन, विकासात्मक कार्य किसने प्रचलित किया था? जो विकासात्मक कार्य के प्रतिपादक हैं वो है हैविगस्ट। कौन है? हैविगस्ट। विकासात्मक कार्य हैविंगहर्स्ट ने प्रचलित किया था। हैविंगहर्स्ट का विकासात्मक कार्य सिद्धांत मुख्य अभिकथन यह है कि विकास एक व्यक्ति के पूरे जीवन काल में निरंतर होता रहता है, जो चरणों में होता है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन आपसे कैसे पूछा जाएंगे, आपको ये कथन दे दिया जाएगा कि विकासात्मक कार्य का जो सिद्धांत है, अब यहाँ देखो जैसे कि मुख्य जो कथन यह है कि विकास जो है एक व्यक्ति के पूरे जीवन काल में निरंतर होता है, जो चरणों में होता है। अब यहाँ पे ये कथन दिया जाएगा आपको कि विकास एक व्यक्ति के पूरे जीवन काल में निरंतर होता रहता है, जो चरणों में होता है। ये किसने कहा था? तो बताएंगे हम लोग हैविंगहर्स्ट ने। किसने? हैविंगहर्स्ट ने कहा था। हैविंगहर्स्ट ने जीवन के छह चरणों की पहचान की है जिनसे लोग गुजरते हैं। जैसे कि पहला बताया था शैशवावस्था और प्रारंभिक जीवन, जो जन्म से पाँच साल तक बताया। उसके बाद मध्य बाल्यावस्था जो छः से बारह वर्ष तक होती है, और किशोरावस्था तेरह वर्ष से अठारह वर्ष तक, और प्रारंभिक वयस्कता जो होती है उन्नीस वर्ष से तीस वर्ष तक, और जो मध्य युग था वो तीस वर्ष से साठ वर्ष की आयु तक। और उसके बाद अगला है बाद में परिपक्वता जो होती है वो साठ साल की उम्र के बाद में। तो ये अवस्थाएं जो बताई थी, ये सारी अवस्थाएं बताई थी हैविंगहर्स्ट ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन मानव विकास का सही क्रम है? तो सबसे पहले कौन सी अवस्था होती है? शैशवावस्था होती है, फिर बाल्यावस्था, फिर किशोरावस्था, और फिर उसके बाद प्रौढ़ावस्था। तो बी ऑप्शन जो हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, मानव निम्न अवस्थाओं से होकर विकास करता है। कौन कौन सी अवस्थाएं? जैसे कि शैशवावस्था जो जन्म से पाँच या छः वर्ष तक होती है, बाल्यावस्था पाँच या छः वर्ष से बारह वर्ष तक होती है, और किशोरावस्था बारह से अठारह वर्ष, और प्रौढ़ावस्था अठारह से चालीस वर्ष, और वृद्धावस्था जो होती है वो चालीस वर्ष के बाद होती है। अब देखो यहाँ पे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपसे कि पहली अवस्था दूसरी अवस्था, तो इनको सीरीज वाइज याद रखना है कि पहली कौन सी है, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी। सीधा पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि विकास की जो है पांचवी अवस्था कौन सी होती है, दूसरी अवस्था कौन सी होती है।
और जिसकी एज है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये क्वेश्चन बहुत ही बार पूछा जाता है कि शैशवावस्था की उम्र बताइए, बाल्यावस्था की उम्र बताइए, या फिर किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था। तो ये सारे जो हैं बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट हैं। अगला क्वेश्चन है, जन्मोत्तर या जन्म के बाद की विकास की दूसरी प्रमुख अवस्था है। अभी देखो हम लोगों ने पढ़ा था कि विकास को जो दूसरी अवस्था होती है वो होती है बाल्यावस्था। कौन सी होती है? बाल्यावस्था होती है। अगला क्वेश्चन देखो पूछा गया है, शैशवावस्था होती है, शैशवावस्था होती है पाँच वर्ष तक या फिर छः वर्ष तक। तो ऑप्शन जो हमारा ए है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बाल्यावस्था होती है, बाल्यावस्था होती है बारह वर्ष तक, जो पाँच वर्ष या छः वर्ष से शुरू होती है। फिर से देखो वही क्वेश्चन पूछ लिया गया है, बाल्यकाल होता है, बाल्यकाल होता है छठे वर्ष से लेकर बारह वर्ष की आयु तक। कब से कब तक? छः वर्ष से लगाकर बारह वर्ष की आयु तक को हम लोग बाल्यकाल या फिर बाल्यावस्था के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मध्य बचपन अवधि है। मध्य बचपन अवधि बोला जाता है छः वर्ष से ग्यारह वर्ष की आयु के बच्चों को। छः वर्ष से ग्यारह वर्ष की जो आयु होती, जो आयु के बच्चे होते हैं उन्हें बोला जाता है मध्य बचपन, कि ये बच्चे जो है मध्य बचपन अवधि में है। अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि कोल ने विकास की अवस्थाओं का वर्गीकरण निम्नलिखित प्रकार से किया है। अब देखो इन्होंने क्या बताया कि शैशवावस्था होती है वो जो जन्म से होती है दो वर्ष तक होती है। अब देखो अगर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि शैशवावस्था की उम्र बताइए, तब बताएंगे हम लोग वही कि जन्म से लगाकर पाँच या छः वर्ष तक होती है। अगर यहाँ पे अगर ये दे दिया जाए कि कोल ने जो है शैशवावस्था की उम्र क्या बताई थी, तब हम लोग बताएंगे कि शैशवावस्था की उम्र जो है जन्म से दो वर्ष तक बताई, प्रारंभिक बाल अवस्था जो है दो से छः वर्ष तक, मध्य बाल अवस्था में बालक की उम्र बताई छः से बारह वर्ष और बालिका की उम्र बताई छः से दस वर्ष। बालिका कितनी बताई? छः से दस वर्ष बताई। और पूर्व किशोरावस्था या फिर उत्तर बाल्यावस्था जिसे कहा गया, तो बालक की उम्र बताई तेरह से चौदह वर्ष और बालिका की बताई ग्यारह से बारह वर्ष। फिर उसके बाद जो प्रारंभिक किशोरावस्था थी, तो प्रारंभिक किशोरावस्था में बालक की उम्र बताई गई पंद्रह से सोलह वर्ष और बालिका की बताई बारह से चौदह वर्ष। उसके बाद मध्य किशोरावस्था कोल ने क्या बताया कि बालक की उम्र सत्रह से अठारह वर्ष होगी और बालिका की पंद्रह से सत्रह वर्ष। और उत्तर किशोरावस्था में बालक की उम्र जो होगी वो होगी उन्नीस से बीस वर्ष और बालिका की होगी अठारह से बीस वर्ष। और अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में किस आयु सीमा को प्रारंभिक बचपन माना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा दो से छः वर्ष की आयु को जो है प्रारंभिक बचपन माना जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, कौन सा आयु समूह परवर्ती बाल श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा छः से ग्यारह वर्ष की आयु जो है वह परवर्ती बाल अवस्था श्रेणी के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे, गर्भधारण से लेकर जन्म तक की अवस्था को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा प्रसव पूर्व अवस्था। क्या कहते हैं इसे? प्रसव पूर्व अवस्था कहते हैं।
अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए जैसे कि गर्भधारण से लेकर जन्म तक की अवस्था को प्रसव पूर्व काल कहा जाता है। जन्म पूर्व विकास की अवस्था को अध्ययन की दृष्टि से तीन भागों में विभाजित किया गया है, जैसे कि डिंबावस्था गर्भाधान से दो सप्ताह तक होती है। इस अवस्था में गर्भस्थ जीव अंडे के आकार का होता है, जिसे युग्मनज कहते हैं। क्या कहते हैं? युग्मनज कहते हैं। उसके बाद अगली अवस्था होती है भ्रूणावस्था, तो तीसरे सप्ताह से दूसरे माह तक होती है। और उसके बाद होती है गर्भस्थ शिशु की अवस्था, या फिर इसे बोला जाता है पिंडावस्था। क्या बोलते हैं? पिंडावस्था बोलते हैं। ये होती तीसरे माह के, तीसरे माह के प्रारंभ से जन्म लेने के समय तक। गर्भकालीन अवस्था मानव जीवन की सबसे प्रथम मुख्य विकास की अवस्था है। यह अवस्था गर्भाधान से बच्चे के जन्म तक होती है। जन्म से पहले गर्भकालीन विकास बहुत तीव्र होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, पैदा होने से पहले का विकास मुख्य तौर पर बांटा गया है जीवाणु, भ्रूणीय अवस्था या भ्रूण अवस्था। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी में। किसमें? उपरोक्त सभी में। और अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, जन्म पूर्व विकास का सही क्रम है। तो जन्म पूर्व, जन्म से पहले विकास का जो सही क्रम होता है वो होता है युग्मनज, फिर भ्रूण होता है, फिर गर्भस्थ शिशु। तो हमारा ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विकास शुरू होता है, विकास शुरू होता है पूर्व प्रसव अवस्था से। किससे? पूर्व प्रसव अवस्था से विकास की शुरुआत हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, गर्भस्थ शिशु, गर्भस्थ शिशु में संवेदनशीलता का विकास प्रारंभ होता है। कहाँ प्रारंभ होता है? सिर से प्रारंभ होता है। सबसे पहले जो बच्चे का विकास होता है तो उसमें सबसे पहले सिर का विकास होता है। गर्भस्थ शिशु में सर्वप्रथम मस्तिष्क सिर का विकास होता है, जिसे सिफेलो कॉडल कहा जाता है। अतः संवेदनशीलता का विकास भी सिर से प्रारंभ होता है। विकास सदैव सिर से पैर की ओर होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दो सौ अस्सी दिन। कितने दिन? दो सौ अस्सी दिन। सामान्यतः जन्म पूर्व काल की अवधि चालीस सप्ताह अथवा दो सौ अस्सी दिन की होती है। जन्म पूर्व काल को तीन कालखंडों जैसे कि डिंबावस्था, पिंडावस्था तथा भ्रूणावस्था में बांटा जा सकता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या जन्म से पूर्व होने वाले विकास को नकारात्मक रूप से प्रभावित नहीं करता? तो यहाँ पर जो व्यायाम है ये नकारात्मक रूप से नहीं, सकारात्मक रूप से प्रभावित करेगा, तो हमारा बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो कुछ पॉइंट दिए गए, जैसे कि जन्म से पूर्व होने वाले विकास को नकारात्मक रूप से प्रभावित करने वाले कारक निम्नलिखित हैं: कैफीन, शराब, विकिरण, सिगरेट, निकोटोन, निकोटीन आदि। ये जो है सारी चीज़ें नकारात्मक रूप से प्रभावित करती हैं और व्यायाम जन्म से पूर्व होने वाले विकास को नकारात्मक रूप से नहीं प्रभावित करता है। तो इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए थे गर्भावस्था और विकास की अवस्थाओं के बारे में वो कंप्लीट हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।